Bollywood एक्ट्रेस जरीन खान ने कहा है कि अब वो सलमान के आगे हाथ फैलाकर उनसे काम की भीख नहीं मांगना चाहती। जरीन खान को Bollywood में बिल्कुल साइडलाइन कर दिया गया है। उनके हाथ में इस वक्त कोई प्रोजेक्ट नहीं है। हालाँकि जरीन पिछले साल एक छोटी सी film में नजर आई थी, लेकिन लोगों को पता ही नहीं चला कि ये film कब आई और कब चली गई। 2018 में आई film 1921 में जरीन का थोड़ा बहुत ठीक ठाक किरदार था और इससे पहले वो ठीक तरह से सलमान खान की film वीर में ही नजर आई थी। सलमान ने इसी film से जरीन को 10 साल पहले लॉन्च किया था। कटरीना की हमशक्ल कही जाने वाली जरीन Bollywood में डुप्लीकेट बनकर ही रह गईं। हाल ही में एक इंटरव्यू में जरीन खान ने कहा कि अब वो सलमान से भीख नहीं मांगना चाहती। जरीन ने कहा, मैं सलमान की शुक्रगुजार हूँ, मुझे कभी भी इंडस्ट्री में एंट्री नहीं मिलती अगर वो मेरे साथ नहीं होते। उनकी वजह से मैं इंडस्ट्री का हिस्सा बन सकी, लेकिन मेरा असली स्ट्रगल इंडस्ट्री में आने के बाद शुरू हुआ, क्योंकि उस दौरान मुझे कुछ यहाँ के बारे में पता ही नहीं था। सलमान खान बहुत ही शानदार इंसान हैं और वो बहुत बिजी भी रहते हैं। मैं उन्हें छोटी छोटी चीज़ों के लिए परेशान नहीं करना चाहती। बहुत से लोगों को लगता है कि मैंने आज तक जो भी काम किया है सलमान की बदौलत किया है, लेकिन यह सच नहीं है। सलमान खान मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं जो बस एक फ़ोन कॉल की दूरी पर हैं, लेकिन मैं उन्हें परेशान नहीं करना चाहती। ऐसा करने से मेरा संघर्ष और कड़ी मेहनत कमज़ोर होगी। जरीन खान उन अभागी एक्ट्रेस में से एक हैं जो सलमान खान के लॉन्च करने के बावजूद भी फ्लॉप रहीं। इससे पहले सलमान ने ऐश्वर्या की डुप्लीकेट स्नेहा उलाल, डेजी शाह, सोनाक्षी सिन्हा, भूमिका चावला, सना खान और सोमी अली को भी लॉन्च किया था, लेकिन ये भी जरीन की तरह फ्लॉप साबित हुई। फिलहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।